हेलो दोस्तों, Bajaj Pulsar 150 bike है, इसका current problem है, इसका हम सॉल्यूशन करके आपको दिखाएंगे। सबसे पहले इग्निशन लॉक को ये सॉकेट निकाल के डायरेक्ट कर देते हैं। ये ब्राउन कलर का वायर है और एक वाइट कलर का वायर है, इसे हम आपस में मिला देते हैं, दोनों को एक कर देते हैं। ब्राउन कलर का वायर और ये वाइट कलर का वायर, इससे हमारा इग्निशन लॉक डायरेक्ट हो जाएगा। और अब उसका हम current चेक करके देखते हैं। ये देखिए प्लग कैप निकाल देते हैं, अब किक लगा के देखते हैं। देखिए दोस्तों, अभी current नहीं आ रहा है, तो हम उसकी कॉइल चेक करते हैं। सबसे पहले हमें यही काम करना है, उसकी कॉइल चेक करनी पड़ती है। इसको मल्टी मल्टीमीटर से कैसे चेक करते हैं वो दिखाते हैं आपको। देखिए ये वाइट कलर की वायर है, उसमें रेड लाइन है। ये हमारा है पिकअप कॉइल का वायर और उसके पास में है ये ब्लैक वायर, उसमें येलो लाइन है। ये हमारा है बॉडी अर्थ और उसके पास है हमारा बैटरी चार्जर ब्लू पे वाइट, और ये हमारा हो गया न्यूट्रल लाइट का। उसके पास ये येलो है लाइटिंग पावर का है, बीच में रेड है वायर, ये हमारा स्टार्टिंग कॉइल का है। अब मल्टीमीटर से आपको चेक करके दिखाते हैं। इसे हमें कनेक्टि कनेक्टिविटी मोड में सेट करना है। सबसे पहले हम पिकअप कॉइल है उसे चेक करते हैं। देखिए वाइट वायर में रेड लाइन है, यह हमारा पिकअप कॉइल का तार है। और ये है बॉडी अर्थ में है, वहाँ सेट करेंगे। ये देखिए दोस्तों 220 के आसपास आ रहा है, इसका मतलब है हमारा पिकअप कॉइल सही है। अब हम आपको बैटरी चार्जर का कॉइल चेक करके दिखाएंगे। बैटरी चार्ज का कॉइल ये देखिए ब्लू में वाइट लाइन है, वो बैटरी चार्जर है। यहाँ बीप करके आवाज़ आती है मल्टीमीटर से, इसका मतलब ये भी सही है कॉइल। और ये लाइटिंग कॉइल चेक करके दिखाते हैं।
येलो वायर है, ये हमारा लाइटिंग कॉइल का वायर है। यहाँ भी दिखाते हैं आपको, ठीक से कनेक्ट नहीं हुआ। देखिए ये बीप करके आवाज़ आ रही है, मतलब हमारा बैटरी चार्जर कॉइल भी सही है। अब जो हमारा करंट प्रॉब्लम का इश्यू है स्टार्टिंग, ये रेड रेड वायर है, हमारा स्टार्टिंग कॉइल का वायर है, इसे चेक करते हैं। ये माइनस वाला माइनस में लगा देते हैं बॉडी अर्थ, और ये रेड वायर पे चेक करते हैं। देखिए कुछ भी शो नहीं कर रहा है दोस्तों, देखिए कुछ भी नहीं हो रहा है। इसका मतलब है हमारा स्टार्टिंग कॉइल ख़राब है। अब इसे खोल के चेक करते हैं। एक कोयल कवर, मैग्नेट कवर हमारा ओपन कर लेते हैं। ओपन करके देखते हैं इसमें क्या दिक्कत है। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो लाइक करो और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो। इस वीडियो में मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा पल्सर बाइक में करंट प्रॉब्लम में क्या क्या इश्यू आते हैं। वीडियो बिना स्किप किए देखना। ये देखिए हमारा मैग्नेट कवर ओपन कर रहे हैं। ये खुल चुका है हमारा। ये देखिए हमारा कोयल है, ये हमारी स्टार्टिंग कोयल है। मल्टीमीटर पे शो नहीं कर रहे थे, देखिए इसमें क्या प्रॉब्लम है। ये देखिए दोस्तों, ये वायर है, इसमें ये लूज हो चुकी है, ये वायर लूज हो चुकी है। देखिए आपको दिख रहा होगा पूरी लूज है, इसलिए करंट शो नहीं कर रहा था। लेकिन इसे हम मल्टीमीटर से चेक कर लेते हैं कोयल सही है नहीं। ये कनेक्टिविटी मोड पे सेट कर लिया है मल्टीमीटर, अब उसे चेक करते हैं। ये हमारा रेड पे, और ये स्टार्टिंग कॉइल का देखिए दोस्तों कनेक्टिविटी आ रही है, इसका मतलब ये पूरा वायर सही है और कोयल भी हमारी सही है। इसको हम सोल्डर कर लेंगे, लेकिन आगे हमारा सीडीआई कोयल में प्रॉब्लम है तो उसे कैसे चेक करते हैं वो दिखाते हैं। देखिए हमारा रेक्टिफायर है आरआर यूनिट, ये येलो वायर है हमारे हेडलाइट का, इसमें इनपुट होता है। और ये वाइट है बैटरी चार्जर आउटपुट है। और ये ब्लू ज्वाइन किया है, टूट गया था वायर, देखिए यहाँ ब्लू है वाइट लाइन के लिए बैटरी चार्जर है, यहाँ से टूट चुका था इसलिए इसे डायरेक्ट लगा दिया है, इनपुट कर दिया। और ब्लैक पे येलो लाइन है, ये बॉडी अर्थ है हमारा। ये चार वायर होते हैं। अब सीडीआई को देखते हैं, सीडीआई की पूरी वायरिंग की जानकारी देखिए। इसमें छः तार है, करंट के लिए यही मायने रखती है। देखिए ये हमारा रेड वायर है, ये हमारे स्टार्टिंग कॉइल का है वायर जो आपको हमने दिखाया। एक मिनट में ठीक से आपको दिखाता हूँ। देखिए अब ठीक से दिखाता हूँ। ये रेड है, ये हमारा स्टार्टिंग कॉइल का वायर है। और जो ये पास है वायर, ये ब्लैक पे हरी लाइन है, ये हमारा इग्निशन लॉक से आता है ऑन ऑफ का। और एक मिनट दिख निकल के दिखाता हुआ आपको दिख सके अच्छी तरीके से समझ सको आप। ये वाइट पे रेड लाइन, ये हमारा पिकअप कॉइल का वायर है। और जो ब्लैक पे रेड लाइन है ये हमारा आउटपुट है, वो हमारी इग्निशन कॉइल में जाता है पावर सप्लाई। और एक पूरा ब्लैक वायर है, दिखाते हैं आपको हम। देखिए ये इग्निशन कॉइल में ये हमारा हो गया ब्लैक वायर। यहाँ से हमें पावर चेक कर लेनी है, यहीं तक नहीं आता तो हमारा सीडीआई भी ख़राब हो सकता है।
देखिए एक दूसरी कोयल में ब्लैक वायर पे रेड लाइन। अभी हम जो लूज कनेक्शन था उसे सोल्डरिंग कर रहे हैं। हमारा फॉल्ट यहीं पर था, इससे हमारे बाइक में करंट प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगी, हमारा करंट आ जाएगा। अच्छी तरीके से सोल्डरिंग करनी है ताकि दूसरी बार ये वायर लूज ना हो और हमारा प्रॉपर करंट आना चाहिए। मैं आपको वीडियो में दिखाऊंगा। ये देखिए दोस्तों, अच्छी तरीके से वायर को सोल्डरिंग कर दिया है। देखिए अब ये लूज नहीं है, कोयल हमारी वहीं की वही है। देखिए ये देखिए पक्का सोल्डरिंग हो चुका है। अब इसे वापस लगा देते हैं और आपको दिखाते हैं करंट आ रहा है या नहीं। आपको पूरा समझ आ जाए इसलिए वीडियो स्किप नहीं कर रहे हैं, पूरा पैक करके दिखा रहे हैं। अब उसके बोल्ट लगा देते हैं और उसके बाद आपको दिखाएंगे करंट प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है या नहीं। मैं आशा करता हूँ आपको समझ में आ रहा होगा।
ये हमारा मैग्नेट कवर लग चुका है। अब उसका कनेक्शन लगा के देखिए सॉकेट लगा देते हैं। पूरा कनेक्शन हो चुका है। अब आपको करंट आ रहा है नहीं आ रहा दिखा रहे हैं। चलो दोस्तों, ये देखो दोस्तों आ गया करंट। आपको नज़दीक से दिखा रहा हूँ, आपको दिख नहीं रहा होगा। देखिए, ये देखिए करंट आ चुका है, आपको दिख रहा होगा। दूसरे तार में भी दिखाते हैं। देखिए दोस्तों, दोन, दोनों तार में प्रॉपर करंट आ चुका है। ये हमारा सॉल्यूशन हो चुका है। स्टार्ट करके दिखा रहा हूँ, देखिए। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो दोस्तों वीडियो को लाइक करो और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो। आपके लिए हम नई नई जानकारी देते रहेंगे, नए नए वीडियो बनाते रहेंगे। Thank you.